आज हम जिस टॉपिक के बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो है शेड्यूल। इंडियन पॉलिटी का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि जिसका हमें competitive exams में क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है। इसके इसके रिलेटेड हम मैं आपको एक trick बताने जा रही हूँ जो कि आपको बहुत ईजीली आप इसको लर्न कर सकेंगे। ऐसे तो किसी भी स्टूडेंट के लिए बारह के बारह शेड्यूल्स लर्न करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मेरी छोटी सी trick से आप बहुत आसानी से ये शेड्यूल्स याद कर सकते हैं। वो मेरी trick है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। हम इसे हमारे क्या बोलता है कि टी से हमारे आता है टेरिटरी, जिसमें हमारे यूनियन और स्टेट्स आती हैं। ई से हमारी एनुअलमेंट एंड सैलरी आती है जो कि हमारे प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट को मिलती है, उसके रिलेटेड बनाया गया है। और थर्ड हमारा जो आता है वो आता है हमारा एफर्मेशन एंड ओथ, जो हमारे जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जज हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, वाइस प्रेसिडेंट हो गए, जो हमारी ओथ लेते हैं ना, उसके रिलेटेड होता है ये। उसके बाद हमारे पास आता है फोर्थ नंबर पे जो शेड्यूल आता है वो आता है हमारी राज्यसभा की सीट। इससे हमें इस इसमें हम लोग ये बताते हैं कि हम किस स्टेट को कितनी सीट दी जाएँगी। उसके बाद हमारा जो फिफ्थ वाला आता है शेड्यूल्ड ट्राइब्स, ये हमारे जितने भी हमारे जो माइनॉरिटी वाले ट्राइब्स होते हैं उनके लिए बनाया गया। और अदर ट्राइब्स और हमारे क्या बोलते हैं अदर ट्राइब्स। उसके बाद हमारे पास आता है सेवन्थ नंबर शेड्यूल फेडरल, जिसमें हम लोग क्या करते हैं डिवीजन ऑफ पावर्स करते हैं, जिसमें हम लोगों को क-, जि-, जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि हमारी पावर को डिवाइड किया जाता है, जिसमें हमारी यूनियन लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट, ये सब चीज़ें, स्टेट लिस्ट, ये सब इसमें डिफाइन की गई हैं। आठवां नंबर पे हमारा आता है ऑफिशियल लैंग्वेज। ऑफिशियल लैंग्वेज हमारी आज इंडिया में 22 लैंग्वेज है, बट हमारे पहले कितनी थी, 14 लैंग्वेज थी, बाद में हमें हमने 8 लैंग्वेज ऐड करके इसको 22 लैंग्वेज बनाई है। उसके बाद हमारा जो पहला जो हमारा लैंग्वेज, लैंग्वेस्टिक बेस बेस्ड जो हमारे, अ, स्टेट बनी थी वो थी हमारी आंध्र प्रदेश। उसके बाद हमारे पास आता है लैंड रिफॉर्म। हमारे जो लैंड के रिफॉर्म हैं उसके रिलेटेड जो, जैसे कि हमारा जो, अ, लैंड का जो फंडामेंटल राइट था उसको हटा देगा गया था, उसके अन-, उसी के रिलेटेड ये हमारा शेड्यूल है। ये हमारा शेड्यूल फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 में क्या किया गया था, ऐड किया गया था। अब हमारे पास बोलता है कि टेंथ नंबर पे आता है डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन। इसमें क्या होता है कि हमारे जो नेता होते हैं जो क्या करते हैं कि एक पार्टी चेंज करके दूसरी पार्टी में आ जाते हैं, तो इन सभी चीज़ों को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 को लेके आई थी। उसके बाद हमारे इलेवन शेड्यूल में आ जाता है पंचायती राज। पंचायती राज में हमारी क्या हो जाता है कि हमारी जो पावर्स होती है ना वो हमारे पंच सरपंच इनको दी जाती हैं ताकि वो किसी एक पंचायत को अच्छे से चला सकें। इसे हम लोग सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1992 में बनाया था और राजस्थान में पहले, राजस्थान में ये पहली पंचायत बनाई गई थी। उसके बाद हमारे पास ट्वेल्थ नंबर पे आता है म्यूनिसपालिटीज़, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट 1992। इसे हमारे अर्बन एरिया में जो भी हमारे जितना भी वर्क होना है उसके रिलेटेड इस, इसमें बताया गया।
तो देखा आपने फ्रेंड्स, मैंने एक छोटी सी ट्रिक से बहुत ही इजी तरीके से आपको 12 के 12 शेड्यूल लर्न करना सिखा दिए हैं। अब इन 12 के 12 शेड्यूल के बारे में आपने जान लिया है। इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन के लिए आप मेरे नेक्स्ट वाले वीडियो को ज़रूर देखें और अगर आपका इस टॉपिक के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए, जिससे कि मैं आपकी क्वेरी का जल्दी से जल्दी रिप्लाई कर सकूं और आपकी पूरी सपोर्ट करूं कि आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो मैं उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाऊँ। सो फ्रेंड्स, और भी competitive exam के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए please subscribe my channel, share my video और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you for watching my video.